तो जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा कि हम बात करने जा रहे हैं के विएस इंटर्व्यू प्रेपरेशन के बारे में तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ, मेरा नाम है विजे और मैं लास्ट येर 2017 और 2016 में इंटर्व्यू दे चुका हूँ धेर सारी information आपको YouTube पे मिल जाएगी, बट ये मेरा personal experience है तो ये आपको शायद काम आए, तो start करते हैं सबसे पहले कि basically वहाँ पे होता क्या है, तो KBS में जब हमें timing का अवताय जाए तो timing 9 बज़े से start हो जाता है इंटर्व्यू, बट जो लास्ट येर मेरा इंटर्व्यू गय वह basically आपका इंटर्व्यू लेता है, तो सबसे पहला question तो ये आता है कि पैनल में basically जो members होते हो कितने थे, तो last year कि अगर मैं बात कहूं, तो panel members जो थे, वो मेरी थे, वहाँ पे 5 panel members थे, ठीक है, और उसमें 3 or 3 वो basically ladies होती है, और basically जो दो थे, वो male teachers थे, ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले तो बात start होती है कि actual में आपकी interview में check किया किया जाता है, तो interview में देखिए कि हमें वहाँ पे assistant commissioner थे, KBS के, तो उन्होंने बताया कि हम आपका knowledge check नहीं कर रहे है, knowledge आपका check पहले हो चुका होता है, तो basically जो यह चीज चलती है, वो आपकी चलती है सबसे पहले, personality check के बारे, आप देखो personality check में, आप यह ने सोचो कि personality check में काफी जादे चीज़ी आती है, सबसे पहले तो यह होता है कि dress code, dress code आपका बिल्कुर decent होना चाहिए, जैसे कि मैं आपना खुद का experience बताऊं, तो मैंने एक white shirt और simple एक tie और जो trouser है आपका, वो simple सा एक formal trouser था, ठीक जो है वो वहाँ पे basically check होता है, आपकी color देखे जाएगी कि आपको बढ़ाना आता है कि नहीं आता है, जिस भी category में आप जा रहे हैं, जैसे स्पोस करो, TGT के लिए या PGT के लिए, तो basically आपकी यह चीज़ी चेक होगी, तीसरी बात करते है teaching methodology, मतलब अगर आपको B8 का पे title नहीं देना है, जो आपने पढ़ाना है, basically आप पहुंचोगे, PKD करोगे, previous knowledge testing, और उसके बाद बात करते हैं कि interview में सबसे पहले होता गया, जैसे आप जाते हैं, तो सबसे पहले आप enter करेंगे, आपने सबसे पहले जो wish करना है, वो basically जो वहाँ पे lady होंगी, lady member होंगे उनको सबसे पहले wish करना है, और उसके बाद जो है, mail teachers को wish करना है, उसके बाद आप उनको पूछेंगे, कि मैं बैठ सकता हूँ, यह बैठ सकती हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद जो नेक्स जो चलेगा, वो आपका basically चलता है bio data, bio data form भरवाई जाते हैं आप से, और वो basically चेक होंगे वहाँ पे, और वो उनके members के पास होते हैं, तो bio data आपना बिल्कुल brief रखिए आप, उसमें हर एक चीज जो भी आपने mention की हुई है, तो उसके बारे में आपको हर एक बारीक की से बारीक की knowledge हो है, वो आपको पता होना चाहिए, उसके बाद वो आपको कहेंगे कि आप TGT के लिए अगर आप जा रहे हैं, तो स्पोस्ट करो मेरा TGT science है, तो बोल सकते हैं, physics बढ़ाओ या chemistry बढ़ाओ, कुछ भी बोल सकते हैं, तो आपको कम से कम तीन demo जो हैं, वो अलग लग आपको prepare करने हैं, ठीक है, और उसके बाद बात करते हैं, कि जैसे और उसके आप जो भी उनके mind में चलाओगा, वो कुछ भी पूछ सकते हैं, बड़ा आपको थोड़ी सी preparation जो है, वहाँ पर करनी है, आप वहाँ पर brief, जो KVS का knowledge है, ठीक है, कि KVS बेसिकल स्टार्ट कब हुआ, उसके अभी commissioner कौन है, या कोई भी मतल उसके related आपको चीजें पता होन बड़ वो आपने थोड़ा ध्यान रखना है कि आपको English ही वहाँ पर बोलनी है, और ये देखिए, मैंने आपने basically score लिखा है, विछ लिवार का, ये मेरे 56 out of 60 marks है, ठीक है, तो ये मेरा highest score है basically, अपने जो science की stream थी उसमें, और इससे पीछे जो मैंने 2016 में दिया था, तो उस time मेरे marks only 30 है, 30 out of 60, तो देखिए, एक साल में 30 marks से 56 में कैसे पहुंचा, अगर ये सारी चीज़ें आपको बारीकी से बारीकी पता करनी है, ठीक है, तो मैं next video जुरूर ना हूँगा, और उसमें ये सारी चीज़ें हम क्या करेंगे, briefly discuss करेंगे, तो सबसे पहले, अगर आपने पहली बार मेरा चैनल देखे है, तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कीचिए, और लाइक कीजिए और मुझे कमेट में बताइए कि आपको और कोई नौलेज चाहिए, धन्यवाद